स्वागत है आप सभी का आज की इस video में। आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं एक फ्रेश टॉपिक डिफरेंशिएशन। सबसे अधिक अगर किसी टॉपिक से अगर पाला पड़ता है स्टूडेंट को तो वो डिफरेंशिएशन ही होता है और इंटीग्रेशन होता है, जिसका यूज न कि हम मैथ्स में बल्कि इसका यूज आप लोग साइंस के अदर सब्जेक्ट में भी करते हैं। जैसे फिजिक्स में भी इसका काफ़ी यूज होता है, केमिस्ट्री में भी इसका आप काफ़ी यूज़ करते हैं। आगे जा कर के तो इसका यूज कुछ और भी जो आर्ट्स पेपर के सब्जेक्ट उसमें भी यूज इसका होता है। तो आज हम लोग उसी डिफरेंशिएशन को जानने का कोशिश करते हैं कि आखिर डिफरेंशिएशन कौन सा क्या है, डिफरेंशिएशन क्या होता है। हम लोग अभी जस्ट चैप्टर पढ़ के आए हुए हैं डिफरेंशिएबिलिटी। उस डिफरेंशिएबिलिटी में हम लोगों ने LHD RHD का चर्चा किया। उस समय हमने आपको ग्राफ्स खींच करके LHD RHD कैसे निकाला जाता है वो भी बताए थे। LHD जिसको लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बोलते हैं और RHD जिसको राइट हैंड डेरिवेटिव बोलते हैं। आपको बताया कि ग्राफ के किसी खास पॉइंट पर जो हम लोग टेंजेंट ड्रॉ करते हैं उस टेंजेंट का स्लोप होता है। डिफरेंशिएबिलिटी बताते समय हमने आपको फ्लो के बारे में बताए होंगे कि ग्राफ किस तरह से फ्लो करता है। ग्राफ का फ्लोइंग जो होता है वो फ्लो ही समझिए कि स्लोप बनता है। जैसे ही हम बोल दिए स्लोप तो समझिए सब मामला वहीं समाप्त हो गया। इसलिए आपको स्टार्टिंग में बोले कि ग्राफ का फ्लो कैसा है, उससे पता चलता है ग्राफ का नेचर, और वो फ्लो जो है वो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली स्लोप को रिप्रेजेंट करता है। कि ग्राफ का फ्लो कैसा है यानी ग्राफ का जो स्लोप है वो कैसा है। ग्राफ का स्लोप नहीं होता है बल्कि ग्राफ के किसी खास पॉइंट पर जो टेंजेंट ड्रॉ करते हैं उसका स्लोप होता है। तो कहीं ना कहीं हम लोग LHD RHD जो निकाले हैं वो क्या किए थे, वो हम लोग टेंजेंट का स्लोप निकाले थे। तो जस्ट वही चीज़ यहाँ भी है कि जब LHD RHD को हम बराबर किए और उसी को f dash a बोले थे, उसी को f dash कोई पॉइंट, जिस पॉइंट पर हमें LHD RHD निकालना होता था उस पॉइंट पर f dash a हम बोलते थे। तो एक्चुअल में वो जो f dash a बोलते थे तो वो उस टेंजेंट का स्लोप होता है। तो स्लोप निकालने का तरीका है डिफरेंशिएशन। DC निकालना, किसी फंक्शन का DC निकालना मतलब उस फंक्शन का स्लोप निकालना। फंक्शन का स्लोप मतलब फंक्शन के फंक्शन का जो ग्राफ होता है उस ग्राफ पर कितने पॉइंट, किसी भी फंक्शन का जो ग्राफ होता है उस ग्राफ पर कितने पॉइंट, उसका अनंत पॉइंट होता है। तो उस जितने भी पॉइंट होते हैं उन सभी पर जो टेंजेंट हम लोग खींचेंगे तो उसका जो स्लोप होगा टेंजेंट का, वही उस ग्राफ का स्लोप होता है। तो अलग अलग पॉइंट्स पर स्लोप का वैल्यू अलग अलग आएगा। इन जनरल पॉइंट पर हम लोग स्लोप कैसे निकालते हैं उसी को फॉर्मूला के रूप में हम लोग याद रखेंगे। जैसे हम लोग पढ़ेंगे साइन थीटा का डीसी कॉस थीटा होता है, तो कॉस थीटा होता है, लेकिन अगर पॉइंट हम अलग डालें, जैसे कि कॉस जीरो का, कॉस जीरो पर क्या होता है तो उसका वैल्यू अलग आ जाएगा, कॉस 90 पर स्लोप क्या होगा वो अलग आ जाएगा। इसलिए अलग अलग पॉइंट पर स्लोप का वैल्यू अलग आएगा, लेकिन हम लोगों को इन जनरल पॉइंट पर स्लोप निकाल करके उसको फॉर्मूला के तरह याद रखना है। dy by D x ये होता है, इसको हम लोग d by d x y बोल सकते हैं। ये d by D x जो टर्म होता है, ये टर्म होता है डिफरेंशिएट कर रहे हैं x के रेस्पेक्ट में, इसका मतलब होता है differentiate with respect to x, differentiate with respect to x, इस सिंबल का मतलब होता है। d upon D x का मतलब हो गया differentiate with respect to x, जिससे शॉर्ट फॉर्म में हम लोग differentiate with respect to x लिखेंगे आगे से। ये डिटेल फॉर्म है ध्यान रखने का, शॉर्ट में इस तरह से लिखते हैं differentiate with respect to x। अब है कि किसका डीसी निकाल रहे हैं, तो y का। आप इसको ऐसे ही बोल सकते हैं कि differentiate y with respect to x। अगर इस टोटल टर्म को हमें बोलना हो, ये तो हो गया कि इसको बोलना, इसको हम बोलेंगे इस तरीका से, या आपको हम फिर से अगर लिख दें कि ये जो टर्म है ये इस टर्म को इस तरीका से बोलना है, लेकिन dy by D x जो है इसी को हम इस तरीका से भी लिख सकते हैं। तो टोटल को अगर बोलना हो, अगर चाहते हैं टोटल को हम पढ़ें, इसको बोलेंगे differentiate y with respect to x, यानी y को डिफरेंशिएट करना है x के रेस्पेक्ट में। यही होता है आपका dy by D x, जो सिंबल हम लोग यूज करेंगे। ऑल्सो आपको याद रखना है कि dy by D x जो होता है ये f dash x के बराबर होता है।
क्यों? क्योंकि हम लोग y को x के फंक्शन के रूप में पढ़ते हैं, तो जब y को x के फंक्शन के रूप में पढ़ते हैं तो वहां से dy by dx निकलेगा तो आपको f dash x निकलता है। तो ये dy by dx और f dash x एक ही चीज होता है। ये f dash x हम लोग बोलने के लिए बोल लेते हैं, लेकिन इसको शुद्ध रूप में f prime x बोलना चाहिए, f prime x इसको पढ़ना चाहिए। जो डैश देते हैं ना, इसको क्या पढ़ना चाहिए? प्राइम। ये शुद्ध प्रोनाउंसिएशन होता है, लेकिन हम लोग इसको छोड़ करके f dash x f dash x कह के काम चला लेते हैं। तो ये जो f dash x देख रहे हैं ये dy by D x को रिप्रेजेंट करता है। क्यों? क्योंकि हम लोग y का जो फंक्शन होता है, जैसे कि मान लेते हैं, लेट कर लेते हैं y is equal to f x, let कर लेते हैं y is equal to f x। तो अगर इसको डिफरेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x करेंगे, तो d upon D x इधर भी लगाएंगे और d upon D x दाईं तरफ भी लगाएंगे। तो ये बाईं तरफ का टर्म जो है ये dy by D x बन जाएगा और दाईं तरफ का जो टर्म है ये आपको f dash x बन जाएगा। और यही टर्म है जिसका चर्चा यहाँ पर किए हैं कि ये dy by D x जो होता है ये f dash x होता है, और ये dy by D x क्या है, ये LHD RHD ही है जो कि अभी हम लोग पढ़ के आ रहे हैं। किसी भी फंक्शन के डीसी को ज्ञात करने का तरीका ही, प्रोसेस ही डिफरेंशिएशन कहलाता है। Differentiation is a process by which we can derive DC of any function. DC जो हम लोग निकालते हैं, जो कि dy by D x आपको बोले या f dash x बोले, वो डीसी ही होता है। किसी भी फंक्शन का जब वो हम डीसी निकालते हैं तो इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डिफरेंशिएशन। ये एक प्रोसेस होता है। जैसे कि हम लोग पीछे में आप लोग को बताए थे LHD, और ये LHD किसके बराबर होता था कि अगर LHD जो है वो RHD के बराबर हो तो ये इसी को हम लोग बोलते थे f dash a।
और यही एफ डैश ए आपका क्या बन गया, dy by D x बनता है, dy by d x at x is equal to a। मतलब LHD का मान RHD का मान जो आता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एफ डैश ए बोलते हैं। यदि ये दोनों इक्वल हो तब उसको एफ डैश ए हम लोग बोलते हैं। और वही जो वैल्यू निकालते थे वही यहाँ पर dy by D x कहलाएगा उस पॉइंट पर का at x is equal to a। तो अब है कि ये dy by D x निकालते कैसे हैं किसी भी फंक्शन का, वो चीज़ हम लोगों को पढ़ना है। किसी भी फंक्शन का जो dy by D x निकालते हैं उसको हम लोग बेसिक तरीका से पढ़ते हैं, उसको बोलते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल। यानी कि किसी भी फॉर्मूला का समझिए प्रूफिंग है। फर्स्ट प्रिंसिपल एक ऐसा मेथड होता है जिसके द्वारा किसी भी फंक्शन का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो उसके लिए एक फॉर्मूला आपको हम डिराइव कर दे रहे हैं कि इस फॉर्मूला का यूज करके किसी भी फंक्शन का डीसी हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। फर्स्ट प्रिंसिपल के द्वारा किसी भी फंक्शन का डीसी ज्ञात करना, जैसे कि लेट कर लेते हैं y is equal to f x, y is equal to f x कोई फंक्शन है, increase del x in x and del y in y, where del x and del y both are very very small positive quantity, यानी y plus del y is equal to f x plus del x। X में del x का वृद्धि किए, y में del y का वृद्धि किए, मतलब x में del x का वृद्धि करना है, y में del y का वृद्धि करना है। जहां पर del x और del y दोनों ही बहुत बहुत छोटी पॉजिटिव राशि है, तो y यहां पर है तो y में del y का वृद्धि किए, x यहां पर अंदर में है तो अंदर में del x का वृद्धि किए हैं, इस फंक्शन के ब्रैकेट के अंदर में, मतलब x में इंक्रीमेंट हुआ जो नो कि fx में इंक्रीमेंट हुआ है। X में del x का वृद्धि किए तो x plus del x लिखे, y में del y का वृद्धि किए तो y plus del y लिखे। अगर यहां से del y निकालें तो y उधर जाएगा, तो f x plus del x minus y होगा। Y का अपना वैल्यू कितना, y का अपना वैल्यू एफ एक्स है, तो f x plus del x minus f x हो जाएगा। ये क्या निकला, डेल y निकला। दोनों तरफ क्या करते हैं, दोनों तरफ क्या करते हैं, डेल x से डिवाइड करते हैं। F x plus del x minus f x by del x, इसमें भी डेल x से डिवाइड किए, इसमें भी डेल x से डिवाइड किए, और दोनों तरफ क्या करना है, हमें लिमिट लेना है, limit del x tends to 0, दोनों ही तरफ जो है limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x by del x हो जाएगा। यानी इधर भी लिमिट लिए जबकि डेल x tends कर रहा है जीरो के तरफ, और इधर भी लिमिट लिए जबकि डेल x tends कर रहा है जीरो के तरफ। ये जो बाईं तरफ का टर्म है कि limit del x tends to 0 del y upon del x, limit del x tends to 0 del y upon del x, तो यही टर्म आपका dy by D x कहलाता है। ये चीज ध्यान रखना है कि limit del x tends to 0 del y upon del x का जो वैल्यू है इसी को हम लोग dy by D x कहते हैं। Del y upon del x मतलब डेल y और डेल x का जो रेशियो है, जबकि del x tends to 0 हो, डेल x बहुत छोटा हो, तो उसके लिमिटिंग वैल्यू को ही dy by D x कहा जाता है। तो अगर इसके इस वैल्यू को dy by D x को यहाँ पे डाल दें तो आप कह सकते हैं कि dy by D x जो है ये आपको limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x upon del x होता है। ये चीज आपको याद रखना है, ये चीज आपको याद रखना है एज ए फार्मूला। अगर थोड़ा सा आपको हिंट्स कर दें कि मान लीजिए ये डेल एक्स जो है ये h है, डेल एक्स जो है ये h है, तो आपका ये फॉर्म कैसे बदल जाएगा, सो देखिए limit h tends to 0 f x plus h minus f x by h, del x के जगह पर h डाले, यहाँ डेल x के जगह पर h डाले, नीचे भी h डाले। तो आपको अगर याद हो इस चीज के बारे में कि ये क्या है, तो f a plus h, F a plus h minus f a upon h, याद है? Limit f a plus h minus f a upon h, h tends to 0, क्या होता था? RHD होता था। तो ये एक्चुअल में क्या है? RHD का ही रूप है। ये क्या है? ये RHD का ही रूप है ये। और आपको बताए थे ना कि LHD हो या RHD हो वही dy by dx होता है। तो इसीलिए इस चीज़ को एज ए फार्मूला आपको याद रखना है। और इसी के मदद से क्या करते हैं हम, जितने भी तरह का फंक्शन है उसका DC आसानी से निकालते हैं। कुछ फंक्शंस का DC आपको निकालने के लिए सिखा रहे हैं। जैसे एक फंक्शन ले रहे हैं y is equal to x square, क्योंकि थोड़ा सा आप लोग क्या होता है कि फिजिक्स में DC को थोड़ा सा आप लोग पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा झलक आप लोग को मिल जाता पहले ही। तो एक्स स्क्वायर का DC 2x होता है, ये हम लोग जानते हैं। लेकिन एक्स स्क्वायर का DC 2x कैसे होता है उसको अगर इस फॉर्मूला से डेराइव करें तो इस फॉर्मूला से सारा काम देखिए हम कैसे कर रहे हैं। यहाँ f की चर्चा है तो ये जो y होता है ये क्या है? Y ही आपका fx होता है और यही आपका x square होता है। Y को ही fx बोलते हैं। इसका मतलब हो गया कि अगर dy by dx हम निकालें तो रूल क्या है? Limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x upon del x. तो ये आपको हो जाएगा limit del x tends to 0 x plus del x कहाँ जाएगा? फंक्शन में x के जगह पर x plus del x लिखा हुआ है, ये इस x के जगह पर जाएगा तो x plus del x का स्क्वायर हो जाएगा। ये fx है तो fx का अपना वैल्यू कितना है? X square है और नीचे में आपको डेल x तो है ही। ऊपर में अगर इसको सॉल्व किया जाए तो a plus B के होल स्क्वायर पर तोड़ लेते हैं, a square plus 2ab plus b square, बगल में आपको माइनस एक्स स्क्वायर है ही और नीचे में आपको डेल x है ही। ये minus x square plus x square cancel हो जाएगा। बाकी जो टर्म ऊपर में आपको बच रहा है उसमें से डेल x हम कॉमन लेते हैं, तो यहां से डेल x निकलेगा तो यहां 2x बचेगा, यहां से डेल x निकलेगा स्क्वायर है तो एक डेल x बच जाएगा और नीचे आपका क्या है, नीचे डेल x है, तो ये डेल x और ये डेल x आपका जो है कैंसिल आउट हो जाएगा। बाकी जो टर्म ये बचा है उसमें अगर डेल x का वैल्यू 0 कर दें तो ये टर्म अगर हट जाएगा तो 2x plus 0 आपका 2x हो गया ना, हम लोग पढ़े क्या हैं कि एक्स स्क्वायर का डीसी 2x होता है। इसके बेसिक फॉर्मूला को भी प्रूफ करेंगे कि x to the power n का डीसी क्या होता है। लेकिन एक सिंपल बताए कि एक्स स्क्वायर का डीसी हम लोग पढ़े हैं 2x होता है, लेकिन कैसे, तो ये जो तरीका हम लोगों ने फॉलो किया है इसी को बोलते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल का तरीका होना। इसी की मदद से हम लोग साइन एक्स का डीसी भी निकाल सकते हैं कि साइन एक्स का डीसी कॉस एक्स होता है। मान लीजिए ये दूसरा फॉर्मूला है कि मान लीजिए y is equal to sine x है, तो y is equal to sine x का मतलब हो गया y is equal to f x is equal to sine x। मतलब हम चाहते हैं साइन x का जो है हम डीसी निकालें, मेरी ये इच्छा है। तो जब इसका हम d by D x का निकालेंगे फॉर्मूला, तो ये होगा limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x by del x हो जाएगा। तो limit del x tends to 0 f x plus del x कहाँ जाएगा, यहाँ x के जगह पर x plus del x लिखें तो ये यहाँ पे चल जाएगा, यानी sine x plus del x हो जाएगा। एफ एक्स का वैल्यू साइन एक्स है तो वो साइन एक्स हो जाएगा और नीचे में आपको डेल एक्स है ही। तो ऊपर में क्या करते हैं, लगा देते हैं formula sine c minus sine d का। Sine c minus sine d का formula, sine c minus sine d का फॉर्मूला क्या होता है, 2 cos c plus d by 2 into sine c minus d by 2। ये ट्रिगोनोमेट्री का फॉर्मूला है, यही फॉर्मूला यहाँ हमें अप्लाई करना है। तो लिखेंगे 2 cos c plus d, c मतलब ये और d मतलब ये, तो c plus d by 2 into sine c minus d by 2 हो जाएगा और नीचे में तो डेल एक्स है ही, तो ये आपको हो जाएगा limit del x tends to 0 2 cos 2x plus del x by 2 into sine x plus x 2x ना होगा, 2x plus del x by 2 ये आपको कैंसिल हो जाएगा तो sine del x by 2 होगा और नीचे में तो डेल एक्स है ही, ये वाला डेल एक्स। इस डेल एक्स को साइन के नीचे में समझते हैं क्योंकि कॉस का लिमिट तो फॉर्मूला में हम लोग क्या पढ़े हैं कि कॉस एक्स अकेला ही काफ़ी होता है, कॉस में डिवाइड नहीं करते, लेकिन साइन में डिवाइड होता है। तो अगर इसके बाद हम स्टेप को यहाँ लिखें कि limit del x tends to 0 2 cos x plus del x by 2 into sine del x by 2 by del x। मतलब इस डेल x को क्या करते हैं, इस डेल x को हम इसके नीचे में करके लिखें हैं। इस 2 से इसमें डिवाइड करेंगे तो 2 2 कैंसिल होगा तो x बचेगा, और इस 2 से अगर इसमें डिवाइड करेंगे तो यहाँ डेल x by 2 होगा। इसमें लिमिट का रूल लगाते हैं, तो लिमिट का रूल क्या कहता है, लिमिट का रूल कहता है कि साइन के जो एंगल में है वो नीचे चाहिए, यानी डेल x by 2 अगर एंगल में है तो यहाँ भी डेल x by 2 चाहिए, तो 1/2 से हमें ऊपर भी गुना करना पड़ेगा, क्योंकि डेल x by 2 लिखने का मतलब है कि 1/2 से नीचे मल्टीप्लाई किए तो ऊपर भी मल्टीप्लाई कर लिए 1/2 से, तो इस पूरे का जो लिमिटिंग वैल्यू है वो हो जाएगा 1। इस पूरे का लिमिटिंग वैल्यू हो गया 1। डेल x का मान अगर 0 डालेंगे तो ये टर्म आपका 0 हो जाएगा, तो x plus 0 यहाँ x बचेगा, तो यहाँ बचेगा 2 cos x, और बगल में यहाँ पे तो 1/2 है ही, तो ये 2 और ये 2 अगर कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा, cos x। तो आपको ये ध्यान रखना है कि d upon d x sine x cos x होता है, तो यही एक फॉर्मूला बन गया कि अगर y आपको sin x है तो उसका dy by D x क्या होगा, तो उसका dy by d x cos x होगा, मतलब sin x का dc cos x होता है। ये तो फॉर्मूला पढ़े ही है, इस फॉर्मूला का derivation हो गया ये sin x का dc cos x। तीसरा है कि अगर y is equal to cos x है तो इसका dy by D x आपको जो है निकालना है इसी फॉर्मूला से। कोशिश करना है खुद से बनाए, वीडियो को पॉज करिए, हमें आशा है कि आप लोग पॉज करके पहले खुद से ट्रैक करेंगे, पहले खुद से ट्रैक करिए इसको, फिर तब आगे बढ़ के वीडियो को देखना। बन गया तो ठीक है, नहीं बना तो अब देखिए लिखेंगे we know that dy by dx is equal to limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x upon del x। तो ये हो जाएगा limit del x tends to 0, अगर इसका वैल्यू पुट करें इसी में x के जगह पर तो cos x plus del x minus f x, तो एफ एक्स का वैल्यू cos x है। क्यों? क्योंकि आपको बताए हैं कि y ही एफ एक्स होता है, नीचे में तो डेल x रहेगा ही। अब ऊपर में यहाँ एक फॉर्मूला लग गया और वो फॉर्मूला क्या लगा है, cos c minus cos d का। cos c minus cos d का फॉर्मूला कितना, तो ये होता है 2 sine c plus d by 2 into sine d minus c by 2 होता है। कॉस के बीच में अगर माइनस हो तो दोनों साइन में आता है, पहले दोनों को जोड़ लीजिए c plus d by 2 और बाद वाले में d minus सी करना, उल्टा करते हैं, d minus सी करते हैं, तो cos c minus cos d का फॉर्मूला हो जाएगा 2 sine c plus d by 2 into sine d minus c, तो x minus x minus del x by 2 हो जाएगा, और नीचे में तो डेल x है ही, ये और ये कट जाएगा, तो limit del x tends to 0 2 sine x plus x कितना हो जाएगा 2x plus del x by 2, और इस डेल x को इसके नीचे में लिखते हैं sine minus del x by 2 by del x, क्योंकि ये दोनों मल्टीप्लिकेशन में ना है, तो जब ये मल्टीप्लिकेशन में है तो डेल x को कहीं भी नीचे में डिवाइड करके लिख सकते हैं। तो ये आपको हो जाएगा limit del x tends to 0 2 sine x plus del x by 2 into minus sine theta हो जाएगा। साइन माइनस थीटा जो है, साइन माइनस थीटा ये आपको माइनस साइन थीटा होता है। इस 2 से डिवाइड किए इसमें तो यहाँ x बचेगा, और इस 2 से डिवाइड किए बगल वाले में तो यहाँ पर डेल x by 2 बचेगा। इस माइनस को आगे ले आते हैं तो limit del x tends to 0 minus 2 sine x plus del x by 2 into sine, यहाँ पर डेल x by 2 है और नीचे में आपको डेल x है। इसमें Limits का रूल लगाना है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन उठेगा कि साइन यहाँ भी है, साइन यहाँ भी है, तो यहाँ क्यों नहीं डिवाइड करेंगे। यहाँ पर अगर डेल x का वैल्यू आप डालते हैं तो साइन 0 बाय 0 का फॉर्म हो जाता है, साइन 0 बाय 0 अनडिफाइंड फॉर्म जाएगा। लेकिन अगर डेल x का वैल्यू इसमें हम डालें डेल x की जगह पर तो ये 0 होगा तो ये x बचेगा ना, तो साइन x plus 0 क्या होगा, साइन x होगा। तो ये अनडिफाइंड फॉर्म में नहीं जा रहा है, ये चूंकि अनडिफाइंड फॉर्म में नहीं जा रहा है, इसमें Limits का रूल लगाना कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसमें लगाना पड़ेगा क्योंकि ये क्या करेगा, पूरे टर्म को ही अनडिफाइंड कर देगा। इसीलिए इसमें क्या करेंगे, साइन के जो एंगल में है वो नीचे चाहिए, तो डेल x by 2 है तो यहाँ भी डेल x by 2 लिखेंगे और ऊपर में 1 बाई 2 से आपको मल्टीप्लाई कर लेना है, ताकि ये 1 बाई 2 इससे कैंसिल अगर हो जाएगा तो यहाँ डेल x बचा रहेगा। इस पूरे का लिमिटिंग वैल्यू हो जाएगा 1।
बगल में 1/2 है ही। डेल एक्स का मान अगर 0 डालेंगे तो यहाँ x plus 0 x बचेगा, यानी यहाँ पर साइन x बचेगा और आगे में ये आपको -2 रहेगा ही। मतलब इसका जब Limits लेंगे तो आपको टर्म इस तरह से दिखेगा। तो ये 2 और ये 2 जब कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ माइनस साइन एक्स आपको दिख रहा है, और ये dy by D x ना आप निकाले हैं, फॉर्मूला तो हम dy by D x का ही लेके चले हैं, मतलब कि dy by D x कितना आ गया, माइनस साइन एक्स। कहने का क्या मतलब हो गया कि d by d x cos x, cos x का dc minus sine x होता है, cos x का dc minus sine x होता है, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है। तो ये प्रूफिंग हुआ एक तरह से कि cos x का dc minus sine x कैसे होता है, इसको नोट करिए। अगला अगर देखें कि y अगर मान लेते हैं tan x है, if y is equal to tan x then find dy by dx। मतलब fx अगर tan x है तो उसका dc निकालना है। आप लोगों को खुद से पहले ट्राई करना है, वीडियो को पॉज करिए और पॉज करके पहले इसका dc खुद से निकालिए। हमें आशा है कि आप लोग इसको बना लिए होंगे, अगर नहीं बना तो देखिए हम लोग कैसे इसका dc निकालते हैं। तो डायरेक्ट लिखेंगे कि we know that dy by dx is equal to limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x upon del x होगा। सबका वैल्यू डालेंगे कहाँ पे, तो फंक्शन में यहाँ पे, तो हो जाएगा tan x plus del x minus tan x, और नीचे में तो डेल एक्स है ही। इसका लिमिट निकालने के लिए साइन में और कॉस में तो हम लोग फॉर्मूला पढ़ते हैं, sine c minus sine d का, cos c minus cos d का, tan c minus tan d का फॉर्मूला हम लोगों ने नहीं पढ़ा है। तो इसीलिए इसको सॉल्व करने के लिए हमें ट्रिगोनोमेट्री का मदद लेना पड़ेगा। यानी इसे टेन को लिखते हैं साइन अपॉन कॉस, लिख सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे sine x upon cos x, और नीचे में तो डेल एक्स है ही। ऊपर में अगर एलसीएम लें इसका, limit del x tends to 0, ऊपर में अगर एलसीएम लें cos x plus del x into cos x, इस दोनों का एलसीएम तो यही दोनों मल्टीप्लाई में होगा, ये टर्म इधर आएगा तो लिखेंगे sine x plus del x into cos x minus ये टर्म इधर जाएगा cos x plus del x into sine x, और नीचे में तो डेल एक्स आपको है ही। ऊपर में अगर देखा जाए ये sine A cos B minus cos A sine B, ये फॉर्मूला लग रहा है। वो फॉर्मूला होता है sine A cos B minus cos A sine B। ये फॉर्मूला किसका होता है? तो ये साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है। Sine A cos B minus cos A sine B, sine A minus B का फॉर्मूला यहां ऊपर में लगेगा, तो हो जाएगा साइन ए मतलब हो गया एक्स प्लस डेल एक्स और माइनस बी, बी मतलब हो गया x, sine A minus B, ये ए है तो ये बगल वाला एक्स जो है ये बी है। Sine A cos B minus cos A sine B, sine A minus B, नीचे का जो टर्म है cos x plus del x, cos x ये रहेगा ही। ये जो नीचे का डेल एक्स अकेला है ये नीचे में मल्टीप्लाई हो जाएगा। ऊपर कंप्लीट फ्रैक्शन हो और नीचे का टर्म अगर अकेला हो तो वो नीचे वाले में जो है डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई हो जाता है। ये minus x plus x cancel होगा, तो ऊपर में क्या दिख रहा है? ऊपर में आपको दिख रहा है साइन डेल एक्स। अगर इस डेल एक्स को इस साइन डेल एक्स के नीचे में हम लिख दें और बाकी टर्म जो है cos x plus del x और cos x, बाकी जो टर्म ये वाला टर्म और ये वाला टर्म को अलग हटा के लिखें, ऊपर में 1 डाल देते हैं। ऊपर में 1 इसलिए डालें क्योंकि ये तो नीचे में न रहेगा डिनोमिनेटर में। तो साइन डेल एक्स और ये डेल एक्स इसको एक जगह लिखे हैं और 1 अपॉन रेस्ट टर्म जो नीचे का है उसको एक जगह लिखे हैं। तो यहां पर देखिए कॉस है तो कॉस में क्या होता है, कॉस में अकेले फॉर्मूला चलता है, Limits का फॉर्मूला कॉस में अकेले चलता है, उसमें डिवाइड करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन साइन के एंगल में जो है वो नीचे होना चाहिए। तो यहां संजोग से देख रहे हैं कि डेल एक्स है तो नीचे भी डेल एक्स है, जो एंगल में है वही ना नीचे है, इसीलिए इसका लिमिटिंग वैल्यू कितना हो जाएगा, इसका लिमिटिंग वैल्यू होगा 1। और डेल एक्स का वैल्यू अगर 0 यहाँ पे डाल दे तो एक्स प्लस 0 कितना हो जाएगा, एक्स प्लस 0 एक्स ना होगा यहाँ पे, तो यहाँ आपको कॉस एक्स बचेगा। अब बगल में तो यहाँ पर कॉस एक्स पहले से है, समझे कि नहीं समझे। डेल एक्स का मान अगर 0 यहाँ पर डालेंगे तो एक्स प्लस 0 कितना, एक्स, तो कॉस एक्स, ये बगल का कॉस एक्स है ही, और ये फॉर्मूला हो गया साइन थीटा बटे theta, theta tends to 0, limits का वैल्यू 1 होता है। तो नीचे कॉस इंटू कॉस कितना होगा, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर, और ये कॉस स्क्वायर जब ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स। इसका मतलब d by D x का मान कितना निकला, सेक स्क्वायर एक्स, मतलब टेन एक्स का डीसी सेक स्क्वायर एक्स। कहने का मतलब हो गया, इसको लिख सकते हैं d by d x tan x जो है ये सेक स्क्वायर एक्स होता है, यानी टेन एक्स का फॉर्मूला क्या बन गया, सेक स्क्वायर एक्स। तो फॉर्मूला को ध्यान रखना है, पहला पर है साइन एक्स, साइन एक्स का डीसी कॉस एक्स, दूसरा पर है कॉस एक्स, कॉस एक्स का डीसी माइनस साइन एक्स, तीसरा पर है टेन Tan x का DC sec square x। Note करिए इसे। If y is equal to cot x then find dy by dx। Y अगर cot x है तो इसका DC क्या ज्ञात करना आप लोगों को। Y अगर cot x है तो इसका DC क्या होगा? वीडियो को पॉज करके आप लोगों को बनाना है। हमें आशा है कि आप लोग बना लिए होंगे। तो आप लोग तो इस आशा में न रहते हैं कि सर पीछे भी बोले हैं पॉज करके बनाइए, अब बाद में तो बताइए देते हैं, तो बाद में बता देते हैं तो बनाने का कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्या ज़रूरी है मेहनत करने की। आलसी तो आप लोग है ही है। आलसी तो ऐसे हैं कि बस बैठे बैठे मिल जाए तो काम करने की ज़रूरत क्या है। मतलब वो एक कहानी बता रहे हैं कि दो दोस्त जो था वो एक बगीचा गया, बगीचा में जा आम का पेड़ था, नीचे में जा कर के दोनों आराम करने लगा। तो आराम करने लगा, इतने देर में क्या हुआ, तब तक एक आम गिरा ऊपर से, आवाज़ हुआ। तो एक दोस्त बोलता दूसरे दोस्त को कि रे दोस्त मेरे मुंह में आम का रस डालने दो। तो वो दोस्त बोलता है ओ तुम कहता है आम के मेरे मुंह में आम का रस डाल दो, और कुछ देर पहले जो है मेरे मुंह पर कुत्ता सुसु कर रहा था, तब जो बोले भगा दो तो तुम तो भगा नहीं दिया, ऊपर से कहता है तुम हमको आम का रस डाल दो। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह का वो आलसी था कि मुंह पे कुत्ता सुसु कर रहा है लेकिन उसको भगाने का जो है उसमें चाहत नहीं है। तो ऐसा काम आप लोगों को नहीं करना है, आप लोगों को इसका डीसी खुद से निकालना है, इसका डीसी हम निकालने वाले नहीं हैं। y अगर sec x है तो इसका डीसी आपको निकालना है। तो लिखेंगे कि we know that dy by dx is equal to limit del x tends to 0 f x plus del x minus f x upon del x। Limit del x tends to 0, अगर x plus del x का मान इसमें डालें तो ये होगा sec x plus del x। F x का मान मतलब sec x है यहाँ पे, और नीचे में तो आपको डेल x है ही। यहाँ पर भी आपको बता दें कि sec c minus sec d का फॉर्मूला हम लोग नहीं पढ़े हैं, तो यहाँ भी क्या करेंगे, इसे cos में कन्वर्ट कर लेना है। तो 1 by cos x plus del x होगा, 1 बाय cos x होगा यहाँ पे, और नीचे में तो डेल x है ही। ऊपर में अगर इसका एलसीएम लें तो एलसीएम अगर लेंगे तो क्या हो जाएगा, cos x plus del x into cos x होगा। ये cos x इधर आ जाएगा और ये cos x plus del x इधर जाएगा, और नीचे में तो आपको डेल x है ही, cos x plus del x cos x का एलसीएम दोनों को मल्टीप्लाई कर लिए, इससे डिवाइड मारेंगे ये बचेगा तो ये ऊपर आ गया, इससे डिवाइड मारेंगे ये बचेगा तो ये ऊपर चला गया, नीचे का टर्म डेल x है, ये नीचे का टर्म डेल x जो है वो नीचे में मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि limit del x tends to 0 cos x minus cos x plus del x और नीचे में cos x plus del x into cos x into del x होगा। ये नीचे का टर्म नीचे में ही मल्टीप्लाई हो जाएगा। ऊपर में cos c minus cos d के फॉर्मूला पर तोड़े, अभी बताएं फॉर्मूला, cos के बीच में अगर माइनस हो तो फॉर्मूला साइन में लगेगा, 2 sin c plus d by 2 into sine d minus c by 2, उल्टा लगता है। तो ऊपर में लगाना है फॉर्मूला कि limit del x tends to 0 2 sin c plus d, c है ये d है ये, तो c plus d by 2 into sine d, d मतलब हो गया ये d minus c by 2, नीचे का टर्म जो है cos x plus del x into cos x into del x वो तो रहेगा ही, 2 sin c plus d by 2 into sine d minus c by 2, तो ये माइनस एक्स और ये प्लस एक्स कैंसिल हो जाएगा। ऊपर के टर्म्स को अगर हम रीअरेंज करें तो ये x plus x हो जाएगा 2x, 2x plus del x by 2, sine यहाँ पे हो जाएगा डेल x by 2 और नीचे में cos x plus del x into cos x into del x तो है ही, इस डेल x को इसके नीचे में लिखना है। Limit del x tends to 0, अगर इस 2 से दोनों में डिवाइड करें तो x plus del x by 2 होगा, इससे इसमें डिवाइड करेंगे 2 2 कैंसिल तो यहाँ x बचेगा, इससे इसमें डिवाइड करेंगे तो डेल x by 2 बचेगा। Sine del x by 2 के नीचे में हमें डेल x को लिखना है, इस डेल x को इसके नीचे में लिखे हैं और बाकी दोनों टर्म जो है उसको हमने अलग कर लिया है, cos x plus del x into cos x।
यहाँ पर भी डेल एक्स डालेंगे 0 तो साइन एक्स बच जाएगा, यहाँ डालेंगे 0 तो यहाँ कॉस एक्स बच जाएगा। तो इसमें Limits का रूल लगाने की ज़रूरत नहीं है। Limits का रूल लगाना है इसमें कि साइन के जो एंगल में है वो नीचे हमें चाहिए। इसको एक बार और रिपीट कर लेते हैं। तो 2 sine x plus del x by 2 यहाँ पर हो जाएगा नीचे में cos x plus del x into cos x। यहाँ पर अगर देखें तो sine del x by 2 के नीचे में डेल एक्स है, तो यहाँ पर अगर 2 लिखते हैं तो हमें ऊपर में 1/2 से गुना करना पड़ेगा। डेल एक्स में 2 से डिवाइड किए मतलब 1/2 से गुना किए, तो नीचे 1/2 से गुना किए तो ऊपर भी 1/2 से गुना कर लिए, ताकि कैंसिल आउट अगर हो जाएगा तो इस डेल एक्स पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इस पूरे का लिमिटिंग वैल्यू कितना, 1, बगल में 1/2 है ही। इधर आ जाइए, अगर डेल एक्स का मान 0 डालेंगे तो ऊपर में 2 साइन एक्स बचेगा, ऊपर में 2 साइन एक्स बचा, नीचे डेल एक्स का मान 0 तो यहाँ पर कॉस एक्स बचा और यहाँ पर भी आपको कॉस एक्स बचेगा। तो ये आपको निकल गया लिमिटिंग वैल्यू। तो ये 2 और ये 2 क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। तो इसको अगर ढंग से लिखें 1 बाय कॉस एक्स और साइन बाय कॉस एक्स, ऐसे करके अगर लिखें, एक कॉस को अकेला लिखें 1 बाय करके और इस कॉस को साइन के नीचे में लिखे हैं, तो 1 बाय कॉस क्या हो जाएगा, 1 बाय कॉस होगा सेक और साइन बाय कॉस हो जाएगा टेन। तो यही आपको डीसी निकल गया कि सेक एक्स का DC sec x tan x, जिसको कि हम इस तरह से लिख सकते हैं कि d upon d x sec x, तो ये आपको हो जाएगा sec x tan x। Sec x का DC sec x tan x होता है। ये एक फॉर्मूला बन रहा है, आपको इसको ध्यान रखना पड़ेगा। सेक एक्स का DC sec x tan x, tan x का DC sec square x, cot x का डीसी जो इसे जस्ट पहले बताए थे आप लोग बनाइएगा, कॉट एक्स का DC minus cosec square x होगा। नोट कर लीजिए बगल में, कॉट एक्स का DC minus cosec square x बनाना है खुद से, और बना के हमें कमेंट्स करेंगे कि कौन सा बनाया है इसको। एक फॉर्मूला चार्ट आप लोग को नोट कर लेना है और फॉर्मूला चार्ट को बढ़िया पेपर पर लिख करके जहां पढ़ते हैं वहां चिपका लीजिए। और इस फॉर्मूला चार्ट में जो फॉर्मूला लिख रहे हैं इसमें से जिसको बना दिए हैं या जिसको नहीं बनाए हैं सभी को खुद से आपको कई बार ट्राई करना है। वो फॉर्मूला चार्ट क्या है सो देख लीजिए।
ये फॉर्मूला चार्ट है, इस तरह से एक आपको डायग्राम बना लेना है कि ये अगर y है तो ये आपका dy by dx है। जैसे हम लोगों ने पढ़ा sin x, तो sin x का dc पढ़े हैं cos x होता है। sin x का dc हम लोगों ने पढ़ा cos x होता है, कैसे तो समझ ही गए। दूसरा cos x का dc minus sin x होता है। अगला tan x का dc sec square x होता है। cot x का dc minus cosec square x होता है। sec x का dc sec x into tan x होता है। cosec x का dc minus cosec x into cot x होता है। देखिए जो फंक्शन c से स्टार्ट होता है वो सब निगेटिव है। c से स्टार्ट होता है cos, उसके dc में निगेटिव है। c से स्टार्ट होता है cot, उसके dc में निगेटिव है। c से स्टार्ट होता है cosec, जिसके dc में निगेटिव होता है। तो ये आपको ट्रिगोनोमेट्रिक फॉर्मूला हुआ 1 2 3 4 5 एंड 6। इसके बाद देखिए e to the power x exponential होता है, e to the power x का dc e to the power x होता है। और एक होता है log x, जिसको कि हम लोग ln x भी लिखते हैं। यहाँ log के बेस में e छुपा हुआ है, तो इसका dc 1/x होता है। तो ये कुछ बेसिक फॉर्मूला है, इसको ध्यान रखना पड़ेगा। और इसका आप लोगों को आज का वर्क रहा कि इसके प्रूफिंग को देखना है कि आखिर ये कैसे बनता है। इसके अलावा कुछ और एडिशनल फार्मूला चार्ट आपको लिख दे रहे हैं। वो एडिशनल फार्मूला चार्ट क्या होता है, एडिशनल चार्ट अगर देखें फार्मूला का, तो ये फार्मूला का चार्ट होता है, ये अलजेब्रिक है। ये मान लीजिए y है और ये मान लीजिए dy by dx है। X to the power n का dc होता है n x to the power n minus 1। अब n के जगह पर कुछ भी हो, n positive हो, निगेटिव हो, फ्रैक्शन हो, सब में ये फॉर्मूला काम करेगा। X to the power n का dc n x to the power n minus 1। इसी के आधार पर आपको कल बताए थे x square का dc 2x, मतलब 2x पे पावर 2 माइनस 1, वो इसी फॉर्मूला का यूज है। केवल अगर x रहेगा तो x का dc हो जाएगा 1, 1 अपॉन एक्स रहेगा तो जिसका डीसी हो जाएगा -1 upon x square. Root x अगर है तो रूट एक्स का डीसी होता है 1 अपॉन 2 रूट एक्स। और कोई भी कांस्टेंट अगर हो, जिसको कि बोलते हैं अचर है कोई, तो कांस्टेंट का डीसी होता है 0, कांस्टेंट का डीसी आपको 0 हो जाता है। तो ये कुछ एडिशनल फार्मूला चार्ट है जिसको कि आपको ध्यान रखना है। इस दोनों चार्ट को अगल बगल में लिख करके अच्छे पेज पर बड़े बड़े लेटर में आप जहां पढ़ते हैं वहां पे आपको चिपका देना है, ताकि शुरू शुरू में आपका नज़र बार बार पड़े। जितना अधिक बार आप इसको देखिएगा, प्रैक्टिस करिएगा, फार्मूला उतना ही ज़्यादा आपको याद रहेगा। और फार्मूला को देख देख के यूज़ करना, देख देख के यूज़ करना, देख देख के यूज़ करने से ही फार्मूला याद होता है। ऐसे रट्टा मार के आप छोड़ दीजिएगा तो फार्मूला याद नहीं होगा। फार्मूला को देखिए, उसको याद करिए, देखिए, याद करिए, यूज़ करिए, तब फार्मूला याद हो जाता है। तो हमें आशा है कि आप लोग मेहनत के साथ इसको पूरा करते होंगे। तो आज का वर्क यही रहा, इस फार्मूला पे काम करना है। फिर अगले वीडियो में कुछ इसके अच्छे प्रॉपर्टीज़ को लेके आएंगे, जिस प्रॉपर्टीज़ की मदद से फिर हम लोग सवाल बनाते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को best of luck, thank you.